हेलो दोस्तों, welcome back to my channel, मैं रूपम। तो सबसे पहले मैं दिखा रही हूँ, देखिए कितना प्यारा सा फ्लावर रेनाकुलस, जो कि फ्लावरिंग अब स्टार्ट हो गई है और कितना प्यारा सा देखिए रोज़ के जैसा दिखने वाला ये फ्लावर, कितने सुंदर इसके पेटल गोल गोल घुमे हुए हैं और कितने प्यारे हैं। आप देख सकते हैं कितने प्यारे प्यारे से कलर और कलियाँ देखिए कितनी सारी बनी हुई है। और जब मैं नर्सरी से इसे लेके आई थी ना तो बहुत ही ईजिली मैंने सिंपल मिट्टी में ग्रो करा इसको इसको और बहुत ही अच्छी वेल्डन मिट्टी तैयार करी जो मैं सारे winter के लिए करी थी। और फ्लावरिंग जाके अब जाके खिली हुई है, बहुत सुंदर सा फ्लावर है। दूसरा फ्लावर देखिए यहाँ पर है, बहुत ही अच्छा। तो मैं एक दिन इसका सारा केयर एक वीडियो में लेके आऊँगी, सारा केयर बताने के लिए, जो कैसे कैसे मैंने इसे ग्रो करा, किस तरह की मिट्टी से ग्रो करा, सब मैं बताऊँगी आप लोगों को। आज का टॉपिक है मेरा छोटी सी shopping मैं फरवरी के लास्ट मंथ में करके आई हूँ, तो वही मैं दिखाने वाली हूँ आपको। तो चलिए मिलते हैं मेरे shopping पे। तो फ्रेंड देखिए मैं आ गई अपना दिखाने के लिए आपको shopping. आज मैं कितने प्यारे प्यारे प्लांट और कितने खूबसूरत खूबसूरत फ्लावर प्लांट मैं लेके आई हूँ, जो कि आप लोगों को भी देख के बहुत ही अच्छा लगा होगा। मैं तो सरसों खली, ये नीम की खली और बोंडस मतलब कि बोन मिल जिसे बोलते हैं, वो मैं लाने के लिए गई थी, क्योंकि थोड़ा सा जो कि परमानेंट प्लांट वगैरह है ना, तो उसी में थोड़ा वर्मी कंपोस्ट के साथ मिक्स करके देना था। तो ऐसे खुले में मिलता है, वज़न तौल करके वो देते हैं, तो मेरी ख़त्म हो गई थी। तो जब मैं लेके आई वहाँ प्लांट में इतनी सुंदर सुंदर फ्लावर खिले हुए थे, तो मैं ख़रीद लिया, मैंने shopping कर लिया। अच्छा लगा मुझे, बहुत प्यारा प्यारा सा प्लांट मैं लेके आई। सबसे पहला फ्लावर मैं दिखा रही हूँ आपको, ये देखिए यहाँ से निकाल करके बहुत सुंदर सा प्लांट, जो कि मैं सोच रही थी ना, ऐसे हटा देती हूँ, जो कि मैं सोच रही थी ना कि बल्ब मंगा करके, इसके बल्ब ऑनलाइन गोविंद भाई के पास भी मिल रहा था, लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा प्राइस लग रहा था उसका, और मुझे बल्ब से क्या होता ना, बहुत टाइम लग जाता इसे ग्रो करना। और मुझे हेल्दी प्लांट इतने प्यारे मिल गए हैं, कलियाँ खिली हुई, मतलब कलियाँ बन चुकी है इसमें। देखिए कितना प्यारा सा कलर है, बहुत। ये है ग्लैक्सोनिया का प्लांट, और देखिए कितना हेल्दी प्लांट है, मैं लेके आई हूँ। अंदर आपको कलियाँ दिख रही है ना, देखिए इस टाइप से कलियाँ बनी हुई, मैंने हेल्दी प्लांट देख करके लिया है। दो प्लांट ली हूँ, देखती हूँ कौन कौन सा कलर निकलता है। बहुत सुंदर सा रिजनेबल प्राइस में मुझे मिल गया। और दूसरा मैंने लिया, देखिए ये वाइट कन्हेर। देखिए एक कन्हेर मैं आप लोगों को दिखाई थी ना, येलो जो मैं कटिंग से लगाई थी, और दूसरा मैंने ये वाइट कन्हेर लिया, सामने अच्छा सा कलर लग रहा था और कोई कलर खिला हुआ नहीं था। वो बता तो रहे थे कि ये कलर है वो कलर है, लेकिन बगैर खिले पता नहीं चलता ना, कभी-कभी मिस्टेक हो जाती है कि एक ही कलर सेम सेम आ जाता है। जैसे कि मैं ये देख दोनों प्लांट लेके आई हूँ, अब दोनों में से कौन सा कौन सा कलर निकलेगा ये तो आ, मुश्किल है बताना। तो चलिए फ्रेंड दिखाती हूँ और भी क्या-क्या मैंने लिया है। उसके बाद ये खूबसूरत फ्लावर देखिए आप, मेरी बहुत सुंदर, देखिए, इसको उन्होंने यूस्टोमा बताया है, लिसियंथस इसे बोलते हैं। बहुत सुंदर सा फ्लावर प्लांट है और इतने प्यारे मतलब कि सेमी शेड में चलने वाला ये है। इसे मतलब कि अभी गर्मी के मौसम में धूप में नहीं रख सकते हैं और ठंडे के मौसम में ये धूप में खिलता है बहुत ही अच्छे से और बहुत ही अच्छे से ये प्रोपोगेट होता है। इसके बीज भी लग जाते हैं, प्लांट भी लग जाते हैं। तो मैं आगे इसका केयर बताऊंगी और रिपोर्टिंग भी आप लोगों से शेयर करूंगी। लेकिन सबसे पहला फ्लावर देखिए कितना प्यारा प्यारा सा फ्लावर मैं लेके आई हूँ, बहुत सुंदर सा। उसके बाद फिर देखिए इसका दो कलर मैं लेके आई हूँ। देखिए फ्रेंड, इसमें भी कलियाँ बन रही है, तो मुझे लगता है ये वाइट होगा। लाने में एक कलियाँ देखिए यहाँ से टूट गई, तो बहुत बुरा लगता है ना प्लांट लाने के समय कलियाँ वगैरह टूट जाती है, तो थोड़ा सा कि वो कली अब टूट के निकल गई, अब दूसरा बनेगा, टाइम लगेगा, खिलेगा। तो देखिए कितना प्यारा सा मैं कलर दो लेके आई हूँ, ये हो गया। उसके बाद फिर देखिए ये मुझे मिल गया। इस बार मतलब कि winter में भी बहुत ही अच्छा कलेक्शन था नर्सरी में, जो कि हमारे शहर में जल्दी मिलता नहीं है। तो देखिए फ्रेंड, इसके स्टिक थोड़े से लाने में प्रॉब्लम हो गया। तो ये है फ्रेसिया का प्लांट। उतना खास ये थोड़े पत्तियाँ जली जली सी है, लेकिन मैं इसको ठीक कर लूँगी। और इसका दूसरा कलर भी मैं दिखा देती हूँ। ये कुछ हेल्दी प्लांट है, देखिए ये एक येलो कलर का, ये आपके ग्रीन ग्रीन पत्ते दिख रहे होंगे। देखिए ये कुछ हेल्दी प्लांट है। तो ये देखिए कुछ अलग सा कलर मुझे लाइट लगा और कुछ खास कलर नहीं था उनके पास। और कैसे स्टिक में उन इनको ये देखिए ऐसे लगा के रखे हैं, बहुत सुंदर सा कलर है। उसके बाद फिर मैंने लिया है देखिए नीम की खली ली है मैंने पाँच के जी। अभी मैं इसी में रहने दे रही हूँ, तो बाद में आपको दिखा दूँगी। उसके बाद फिर देखिए ये है, ये फ्लावर देखिए आपको मैं निकाल के दिखा रही हूँ। इसके ऊपर कितने, यहाँ से देखिए बहुत ही लंबे हैं ये देखिए, ये ऊपर की ओर। और फ्लावर देखिए ये अजेलिया फ्लावर है, बहुत सुंदर सा उन्होंने मुझे दिया और बहुत ही कलर बहुत सुंदर लगा इसका। देखिए फ्लावर कितने लाइट पर्पल कलर के हैं और बीच में ये कलर देखिए इस टाइप से कितने प्यारे लग रहे हैं। तो आज की मेरी ये लास्ट shopping थी। उसके बाद फिर गर्मी का जो मौसम आने वाला है, जो कि winter समर सीज़न वाला जो प्लांट आ जाएंगे बहुत सारे, तो फिर उसको देखते हैं, उसको लिया जाएगा। अभी तो फ़िलहाल इतना ही मैं लेके आई हूँ। और देखिए छोटी सी shopping, मुझे बहुत ही प्यारा लगा ये फ्लावर और बहुत ही अच्छा लगा कि इस बार कलेक्शन फ्लावर के बहुत ही अच्छे अच्छे थे। और ग्लेक्सोनिया के भी फ्लावर मैंने बहुत ही अच्छे ख़रीदे। देखिए कितने प्यारे पत्ते लग रहे हैं। बस अब फ्लावर इसकी कलियां बनी हुई है, बस फ्लावरिंग का इंतज़ार है कि कैसा फ्लावर खिलता है। बहुत सुंदर सा लाइनिंग बना रहता है और कलर में मिक्स कलर रहता है, तो वो मैं ज़रूर आप लोगों से शेयर करूँगी। तो फ्रेंड कैसी लगी मेरी छोटी सी shopping ज़रूर बताइएगा। और इसमें एक सामान और भी मैंने लिया है, तो वो तो देखिए फ्रेंड एक मैं वाइट कलर का लेके आई हूँ बेगम बहार।